नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे फ्यूज क्या है या कितने प्रकार का होता है। सबसे पहले हम देखते हैं फ्यूज क्या है। तो फ्यूज एक electrical डिवाइस है जो कि हमारे उपकरण को हाई करंट से या फिर ओवर करंट से प्रोटेक्शन प्रदान करती है। इसे हमेशा सर्किट के लाइव वायर पर लगा जाता है, यानी कि फेज वायर पर लगा जाता है। किसी भी कारण से अगर हमारे सर्किट में फ्यूज के रेटेड करंट से अधिक करंट प्रवाहित होती है तो हमारे सर्किट में लगा हुआ फ्यूज पिघल जाता है, हमारे सर्किट को ब्रेक कर देता है। सर्किट को ब्रेक होने से हमारा जो सर्किट होता है उसमें करंट फ्लो बंद हो जाता है और सर्किट से लगे हुए जितने भी उपकरण होते हैं वो सेफ हो जाते हैं। जो इमेज में देख पा रहे हैं ये हमारा किटकैट फ्यूज होता है। अब हम बात करते हैं हमारे फ्यूज कितने प्रकार के होते हैं। तो हमारे जो फ्यूज होते हैं वोल्टेज के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। तो हम ac fuse के बारे में बात कर रहे हैं, अभी हम dc fuse के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। हाँ, जो dc fuse होता है वो भी कई प्रकार का होता है, उसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो अभी हम बात करते हैं ac fuse के बारे में। हमारा जो ac fuse होता है वो दो प्रकार का होता है, लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज। लो वोल्टेज वो फ्यूज होते हैं जो कि लो वोल्टेज पर काम करते हैं, हाई वोल्टेज फ्यूज हमारे हाई वोल्टेज पर काम करते हैं। अब बात करते हैं low voltage fuse के बारे में। हाँ, जो low voltage fuse होता है वो हमारा दो तरह का होता है, सेमी इनक्लोज रिवायरेबल फ्यूज और दूसरा होता है low voltage hrc fuse. हम बात करते हैं सेमी इनक्लोज रिवायरेबल फ्यूज के बारे में। जो हमारा सेमी इनक्लोज रिवायरेबल फ्यूज होता है इसे हम किटकैट फ्यूज भी कहते हैं, जो कि हमारा कुछ इस प्रकार का दिखता है। ऐसे फ्यूज का यूज हम डोमेस्टिक वायरिंग में करते हैं या फिर ऐसे छोटे कारखानों में जहां पर हमें लो वोल्टेज की आवश्यकता होती है या फिर हमें जहां पर हाई फ्लक्चुएशन नहीं होता। इस फ्यूज का एलिमेंट जो होता है वो कॉपर या एल्युमिनियम का बना होता है। और इसका जो बेस होता है, जो कि आप ये देख पा रहे हैं इमेज में, इसका जो बाहरी भाग होता है ये हमेशा पोर्सलिन का बनाया जाता है, जो कि एक नॉन कंडक्टिव मटेरियल होता है। और इसमें दो टर्मिनल लगे होते हैं जो कि हमेशा ब्रास के बनाए जाते हैं। इसमें एक तरफ इनपुट वायर को कनेक्ट करते हैं, एक तरफ आउटपुट वायर को कनेक्ट करते हैं। जो आप ये दूसरा भाग देख रहे हैं, कैप वाला भाग या फिर ऊपरी भाग देख रहे हैं, इसका जो ऊपरी भाग होता है इसमें दो कंडक्टिंग मटेरियल लगे होते हैं दोनों सिरों पर, जो कि ब्रास के लगे होते हैं, और इनको फ्यूजिंग वायर से या फिर कॉपर के वायर से आपस में कनेक्ट कर दिया जाता है। किसी भी कंडीशन में जो हमारे ओवर करंट फ्लो होती है, जो इन दोनों को कनेक्ट करने वाला फ्यूजिंग मटेरियल लगा होता है वो फ्यूज हो जाता है या फिर पिघल जाता है। इन दोनों के बीच का जो कनेक्शन होता है उसको ब्रेक कर देता है। इस तरह से हमारी जो सप्लाई होती है वो आगे नहीं जा पाती है, हमारे जो उपकरण होते हैं वो हमारे सेफ रहते हैं। दोस्तों इस तरह के फ्यूज़ काफ़ी सस्ते होते हैं बट रिलायबल कम होते हैं। अब हम बात करते हैं लो वोल्टेज या फिर hrc fuse के बारे में। तो जो हमारा जो लो वोल्टेज फ्यूज होता है, hrc fuse होता है, वो उसको कार्टेज फ्यूज या फिर टोटली इनक्लोज टाइप फ्यूज कहते हैं हम। दोस्तों हमारी जो कार्टेज फ्यूज होती है उनकी बनावट के आधार पर वो कई प्रकार के होते हैं। हमने कुछ इंपॉर्टेंट कार्टेज फ्यूज को लिया है। सबसे पहले हम बात करते हैं जो डी टाइप के फ्यूज होते हैं। तो हम बात करते हैं सबसे पहले जो हमारा डी टाइप फ्यूज है। दोस्तों इसमें कांच की नली होती है, फिर कांच की ट्यूब होती है। इसके दोनों सिरों पर एक पीतल का या फिर ब्रास का या फिर एल्यूमिनियम का कैप लगा होता है। इनके बीच में एक सिल्वर या फिर चांदी का वायर लगा होता है, या फिर कई बार क्या होता है दोस्तों वहाँ पर कॉपर का वायर या फिर एल्यूमिनियम वायर भी लगा होता है उनके रेटेड के उनके रेटिंग के आधार पर। अब बात करते हैं ब्लेड टाइप की फ्यूज की। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, जो ब्लेड टाइप फ्यूज होता है इसमें धातु की दो पतली ब्लेडें लगी होती हैं। इन दोनों ब्लेडों के बीच में एक पतला वायर लगा होता है, इन दोनों को आपस में कनेक्ट करता है। अधिक करंट होने पर ये जो पतला वायर लगा होता है फ्यूज हो जाता है, फिर जल जाता है, इन दोनों के बीच का कनेक्शन ब्रेक हो जाता है। हम बात करते हैं hrc fuse के बारे में। इसमें एक बेलनाकार खोखली बॉडी होती है जिसके दोनों तरफ एक ब्रास की कैप लगी होती है। जो कैप होती है आपस में एक सिल्वर या फिर बाईमेटेलिक पत्ती द्वारा आपस में कनेक्टेड होती है, जो कि एक फ्यूज एलिमेंट का काम करता है, जिसके चारों क्वार्टर्स का चूर्ण भरा होता है, जो कि फ्यूजिंग के समय उत्पन्न होने वाली आग को बुझाने का काम करता है। अब हम बात करते हैं हमारा जो hrc fuse होता है इसका यूज हम कैसे स्थानों पर करते हैं। तो जो हमारा hrc fuse होता है उसको ऐसे स्थानों पर यूज करते हैं जहां पर हमें हाई एक्यूरेसी की आवश्यकता होती है या फिर हमें एक रेटेड करंट की आवश्यकता होती है। ऐसे फ्यूज का यूज ऐसे स्थानों पर भी करते हैं जहाँ पे फ्यूजिंग आर्क से आग लगने की संभावना होती है। ये फ्यूज कम्प्लीटली इनक्लोज होने के कारण इसमें जो आर्क होती है वो बाहर नहीं आ पाती है, इसलिए ऐसे फ्यूज का प्रयोग हम एमिशन लैब या फिर ऐसे स्थानों पर करते हैं जहाँ पर हमारे फ्यूजिंग आर्क से आग लगने की संभावना होती है। जैसे कि हमारे फ्यूल टेस्टिंग लैब, जहाँ पर हमें अलग अलग फ्यूलों का टेस्ट किया जाता है, ऐसे स्थानों पर हम ऐसे फ्यूज का यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम high voltage fuse के बारे में। तो high voltage fuse हमारा दो तरह का होता है, कार्टेज फ्यूज और हमारा liquid type fuse. जो हमारा कार्टेज फ्यूज होता है वो हमारा hrc fuse की तरह ही होता है, बस इसके एलिमेंट में कुछ बदलाव किए गए होते हैं। इसमें जो पहला फ्यूजिंग एलिमेंट होता है सिल्वर का होता है, जबकि दूसरा एलिमेंट जो होता है हमारा टंगस्टन वायर का होता है। जैसा कि अगर आप इमेज में देखेंगे तो हमारा जो ये है ये टंगस्टन का है, बाकी ये जो हमारे बाकी दिख रहे हैं ये क्या है, सिल्वर के फ्यूज एलिमेंट है। नॉर्मल कंडीशन में हमारा जो सिल्वर होता है इसमें हमारी करंट फ्लो होती है। किसी भी कंडीशन में जब हमारी करंट की वैल्यू बढ़ जाती है, जो सिल्वर फ्यूज एलिमेंट होता है वो पिघल जाता है और वो जल जाता है। उसका जो हमारा टंगस्टन एलिमेंट होता है वो काम करता है और कुछ समय के लिए हमारी जो करंट होती है उसको बेयर करता है। अगर हमारी करंट कंट्रोल हो जाती है तो हमारा फ्यूज चलता रहता है, अगर हमारी करंट कंट्रोल नहीं होती है तो हमारा जो टंगस्टन फ्यूज होता है वो ब्लास्ट हो जाता है, हमारे सर्किट को ब्रेक करा के हमारी करंट को फ्लो होने से रोक देता है, हमारे उपकरण सेफ हो जाते हैं। अब बात करते हैं हम liquid type fuse की। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं इसमें कांच का ट्यूब होता है जिसमें हमारा लिक्विड भरा होता है और दोस्तों जो हमारा जो लिक्विड होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड का सॉल्यूशन होता है। इस ट्यूब की दोनों तरफ ब्रास की दो पट्टियां या फिर दो कैप लगी होती हैं जो कि एक तरफ डायरेक्ट फ्यूजिंग एलिमेंट से कनेक्टेड होती है और दूसरी तरफ जो आप स्प्रिंग देख रहे हैं फॉस्फर ब्रॉन्ज की स्प्रिंग होती है दोस्तों, इसके माध्यम से हमारा दूसरी कैप में जुड़ा होता है। किसी भी कंडीशन में अगर हमारी ओवर करंट फ्लो होती है तो यहाँ से हमारा जो फ्यूजिंग एलिमेंट होता है ब्रेक हो जाता है और जो स्प्रिंग लगी होती है वो क्या करती है, इस एलिमेंट को अपनी तरफ खींच लेती है, इसमें जो आर्क होती है उसको लिक्विड में डुबा के बुझा देती है। इस प्रकार के फ्यूज का हम बहुत ही हाई वोल्टेज के लिए तथा 100 एम्पेयर से इकसठ सौ एम्पेयर तक की सर्किट में कर सकते हैं।